Good morning students, LAKSHYA में आप सभी का स्वागत है। मैं आज आप लोगों को डाटा लॉगर्स के बारे में बताऊंगा। ये ऑटोमेटेड डाटा एक्विजिशन सिस्टम में आता है। तो ऑटोमेटेड डाटा एक्विजिशन सिस्टम के दो पार्ट्स थे, मैंने ऐसे बताए थे कि डाटा लॉगर्स और एक मैंने बताया था उसका नाम था कंप्यूटर विथ प्लग इन बोर्ड्स। ये आप लोगों ने पीछे लिख रखा होगा, आप देखे होंगे। तो उसी में से आज हम लोग डाटा लॉगर्स के बारे में जानेंगे। ये data loggers data acquisition system में क्या है और कैसे काम करता है, हम लोग इसको समझने की कोशिश करते हैं। Automated data acquisition system, automated अपने आप करने वाला, सीधा बात है, ऑटोमेशन शुरू से ही पढ़ते आ रहे हैं, ऑटोमेटेड। तो मैं पढ़ाने से पहले कुछ एग्जांपल्स आपके सामने रखूंगा जिससे कि आपके सामने एकदम इमेज आ जाए और मैं जो चीज़ बताने लगूँ या लिखूंगा या पढ़ के सुनाऊंगा वो आपको एकदम एग्जैक्टली समझ में आएगा। चलिए मैं थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूँ। मैं एक दो एग्जाम्पल आपके सामने ले रहा हूँ। सबसे पहले तो मैं आपके सामने, आजकल क्या होता है कि, उम, सभी के घरों में मेडिकल इक्विपमेंट्स मिलते हैं। मेडिकल इक्विपमेंट्स का मतलब, मतलब ये कि, आ, प्रेशर नापने का मशीन, ब्लड प्रेशर नापने वाला मशीन इतना बड़ा आता है, ठीक। फिर, आ, फिर, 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 फिर और, और उस तरह का डिवाइसेस, हाँ आजकल आ गया है। जब हम लोग के, आ, हम लोग कोरोना वायरस से गुजरे तो अब हम लोग के पास आता था S P O two oxygen measuring device होता था, जो अंगुली में ऐसे लगा दिया जाता था, है ना, ठीक, ओके। उसके बाद और डिवाइसेस के बारे में बात करेंगे तो ठीक है, और बहुत सारे डिवाइसेस अभी मेरे पास उतने एग्जांपल्स एकदम एक एक करके नहीं आ रहे हैं, मैं आपको दे दूंगा, ढेर सारे डिवाइसेस दे दूंगा जिसमें कि डाटा लॉगर्स नज़र आएगा। अब मैं समझाने लगूंगा तो आपको नज़र भी आने लगेगा कि डाटा लॉगर्स है क्या एग्जैक्टली। तो चलते हैं, थोड़ा समझने से चाहते हैं कि डाटा लॉगर्स, अ, जो डाटा एक्विजिशन सिस्टम कैसे है और ये ऑटोमेटेड डाटा एक्विजिशन सिस्टम कैसे है। दो बातें मैंने बोला, ये ऑटोमेटेड डाटा एक्विजिशन सिस्टम कैसे है और डाटा लॉगर्स को हम लोग और डाटा एक्विजिशन सिस्टम क्यों बोलते हैं, ठीक है। तो डाटा लॉगर्स, चलिए मैं एक एग्जांपल उसी का लेके चलता हूँ जो हम लोग ब्लड प्रेशर नापने वाली मशीन लेके चलते हैं। तो होता क्या है, आप सोचिए, दिमाग लगाइए, दू-, कभी मेडिकल में गए होंगे या, अ, हॉस्पिटल में गए होंगे तो आपको अगर ब्लड प्रेशर नापना होता है तो एक पट्टी बांधता है यहाँ पर, है ना। उसके बाद वो कुछ पंपिंग करता है ऐसे ऐसे, तो आपके बॉडी का, अ, जो ब्लड प्रेशर हो रहा होगा, ठीक है, ब्लड जो फ्लो कर रहा है आपके हाथों में, वो उसका पूरा मेजरमेंट उस डिस्प्ले में आने लगता है। हाँ सर, ऐसा ही होता है। तो आप सोचिए कि आपके हाथ में कोई करंट तो दौड़ नहीं रहा है, नहीं सर नहीं दौड़ रहा है, तो फिर आपके उस डिस्प्ले में आपका मेजरमेंट कैसे आ रहा है? यहीं पर आपको थोड़ा सा थिंक करना है और जैसे ही आप थिंक करेंगे आपको दिमाग में आने लग जाएगा, अच्छा यहाँ पर डाटा एक्विजिशन हो रहा है। कैसे? सबसे पहले तो आपका जो ब्लड प्रेशर है वो एक नॉन इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी है। इसका मतलब आपके पास जो हाथ में लगा हुआ एक पट्टी रहता है ऐसे बांधा हुआ और एक तार लगा रहता है, वो आपके नॉन इलेक्ट्रिकल को इलेक्ट्रिकल में बदल रहा होगा। हाँ जी, इसकी, इसका मतलब उसमें ट्रांसड्यूसर लगा होगा। यस सर, तो डाटा एक्विजिशन में ही तो पढ़े थे। वो डाटा आया, अब उसको डिवाइस के अंदर गया होगा। हाँ सर, उसके अंदर सिग्नल कंडीशनर भी होगा। बोले हाँ सर, सिग्नल कंडीशनर के बिना काम कैसे चलेगा। यानी हर वो चीज, हर वो चीज, आ, जो डाटा एक्विजिशन में है, डाटा लॉगर में है। तो डाटा लॉगर उसका एक पार्ट ही तो है, बट थोड़ा सा ऑटोमेटेड हो गया है, इसलिए हम लोग इसको यूज कर रहे हैं। ऑटोमेटेड का मतलब सुनिए, ऑटोमेटिक करने वाला। आपने सिर्फ क्या करते हो हम बता रहे हैं। अभी मेरे पास जो है ना, मैं करके दिखाऊंगा तो टाइम लगेगा, वो करना तो हमें है नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ, आपके पास होगा। आप इसको बांधिए और उसके बाद मैं एक बटन दबा देता हूँ, पुटुक, बस मदर का मेरा मेजर करना होता है, तो बटन दबा दिया, कुछ नहीं, वो ऐसे ऐसे करना भी नहीं है, वो खुद से अपने आप काम करेगा और खुद से यहाँ से ब्लड प्रेशर मेजर करेगा और डिस्प्ले में दिखा देगा। हमको कुछ नहीं करना है, मतलब मैं खड़े होकर देखना है खाली, बस उसको लगा, लगाने तक तो हाथ से लगाना पड़ेगा, वहाँ तो मेरे पास रोबोट है नहीं कि मैं लगवा दूँ, तो हाथ से लगा के छोड़ दिया और मैं एक बटन दबाया, अपने आप ये ब्लड प्रेशर करने लगेगा, यानी कि उसको जो यहाँ पर टाइट होता है इसको तुम बोलते हो, और उसके बाद फिर ठीक है मेजर करने लगेगा, और मेजर करने के बाद आउटपुट भी दे देगा। और दूसरा बात ये सुनो, इंपॉर्टेंट बात सुनो, इसमें डाटा लॉगर्स का नाम क्यों पड़ा वो भी बात इंपॉर्टेंट है, सुनते जाओ। मैं पढ़ के सुनाऊंगा, लेकिन <clears throat> पहले इसलिए बता देना चाहता हूँ कि इन सबको सुनने के बाद अगर आप पढ़िएगा ना तो लगेगा कि अरे ये तो बहुत आसान है, क्योंकि इन सब चीज़ों को हम लोगों ने सुना नहीं है, हम लोगों ने सिर्फ देखा है बाज़ारों में, लेकिन हम लोगों को एग्जैक्टली कोई बताता नहीं है, इसकी वजह से हम लोग उसको आ, मतलब कि अरेंज्ड वे में लिख नहीं पाते हैं। चलिए अब सोचिए, मैंने आ, जब हो गया ब्लड प्रेशर मेजर कर गया, तो मम्मी हमसे पूछी कल कितना था ब्लड प्रेशर। अब याद नहीं था, अरे याद रहेगा कहाँ से, उसके एक दिन पहले कितना था, <coughs> सॉरी, तो हम बता नहीं पाए, कैसे बताएंगे, कहाँ से बताएंगे। तब हम बोले अच्छा ठीक है रुको बताते हैं, ठीक है। तो मैंने उसमें थोड़ा मेमोरी में जाके देखा, पीछे देखा कि सेट था, पीछे पाँच दिन सात दिन का डेटा उसमें स्टोर है। तब समझ में आया, अच्छा इस डेटा लॉगर्स में मेमोरी भी रहता है। हाँ ये बात भी सच है, यानी कि मेमोरी भी स्टोर कर दिया गया। डेटा लॉगर्स इसलिए नाम पड़ा क्योंकि पीछे के कुछ डेटाज को बहुत अच्छे से कलेक्ट करके रखता है। अब हम सोचे कि पीछे के एक महीना से नाप रहे तो एक महीना का डेटा हम देखना चाहे, तब बोला नहीं, तब पता चला कि नहीं इसमें तो मेमोरी निश्चित है, इतनी ही मेमोरी है और इसमें सात ही दिन का डेटा स्टोर होगा। अब बड़ा टेंशन। फिर तुम सोचा, तब हम कंपनी वाले को फ़ोन किए कि और इसमें डेटा स्टोर कर सकते हैं, तो बोला हाँ सर, हाँ सर, इसमें मेमोरी स्लॉट लगा हुआ है, एसडी कार्ड।
एसडी कार्ड, क्या एसडी कार्ड स्लॉट? अरे होता नहीं है, सब में एसडी कार्ड स्लॉट होता है, एकदम होता है, ठीक है। हाँ सर, हाँ सर, मोबाइल में भी होता है एसडी कार्ड स्लॉट। चलिए छोड़िए, मैं एसडी कार्ड स्लॉट सब एसडी सब जानता है। मैं एक क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, बीच बीच में ऐसे ही क्वेश्चन पूछते रहूंगा। एसडी का फुल फॉर्म जानते हैं आप लोग? एसडी का फुल फॉर्म, मैं अभी जो भी वीडियो देख रहा होगा मेरा, मैं लिख के दे सकता हूँ 90% स्टूडेंट एसडी का फुल फॉर्म नहीं जानते हैं, क्योंकि उनको सिर्फ पढ़ाई से मतलब होती है। पढ़ाई का मतलब उनका जो सिलेबस है उससे एक्स्ट्रा कोई चीज़ों की जानकारी नहीं जानना चाहते। सही बात है। अब आप क्या कर रहे होंगे, पटाख से गूगल खोज रहे होंगे, गूगल तुरंत बता देगा, एकदम बताएगा, लेकिन वो बताएगा वो ना बताया जी, उसको ना पता है, तुमको क्या पता है, नहीं पता। चलिए ठीक है, खोजिए, और खोजने के बाद हमें, ठीक है, देखिए व्हाट्सएप करके बताइएगा, अगर वीडियो देख रहे होंगे तो जरूर व्हाट्सएप कर दीजिएगा। S D is equal to full form क्या होगा लिख के भेजिएगा। अगर आप लिख के भेजते हैं तो मैं समझ जाऊंगा कि आपने मेरे लेक्चर को देखा है, क्योंकि ये, ये मैसेज लिखने के लिए वही लिख सकता है जो आ, मेरे लेक्चर को देखा होगा। इससे मेरे को आइडिया भी हो जाएगा कि आप मेरा लेक्चर देखते हैं, सही से सुनते भी हैं, और नहीं लिखिएगा तो मैं समझूंगा कि आप, ठीक है, मेरा लेक्चर नहीं देखते हैं, सिर्फ ऊपर ऊपर की बातें करते हैं। ठीक है, चलिए, तो एस डी लिखकर बराबर का साइन, फिर उसके फुल फॉर्म्स, या एस डी लिखकर एरो मार्क का साइन, उसके, उसका फुल फॉर्म लिख के दीजिएगा। चलिए छोड़िए, तो अब आते हैं टॉपिक पे। तो सिक्योर, सिक्योर हम ही तो बोल दिए, चलिए छोड़िए। हाँ, तो क्या बोला मैंने, एसडी कार्ड होता है, एसडी कार्ड डाल दीजिए और डेटा स्टोर हो जाएगा। तो हाँ सही बोला, एसडी कार्ड डाल दीजिए तो सिक्योर होने लगा। तो ये बातें हम लोग डेटा लॉगर्स में कर रहे हैं। तो डेटा लॉगर्स कुछ है ही नहीं सर, सब सारा जो डेटा एक्विजिशन सिस्टम का पार्ट है वो इतना बड़ा डिवाइस में अटैच्ड है। ये अकेला अकेला, जैसे क्या बोलते हैं, वन मैन आर्मी, नाम सुने, one man army, yes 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 sir, one man army की तरह काम कर रहा है सर। वन मैन आर्मी एकदम अकेले ही सब काम कर लेगा। उसमें हम डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट्स को नहीं जोड़ेंगे, ठीक, एक ही इतने बड़े डिवाइसेस में सब काम हो जाएगा। उसी में इनपुट जा रहा है हमारे ब्लड का प्रेशर, अंदर में ही मल्टीप्लेक्सर है, अंदर में ही आ, सिग्नल कंडीशनर है, अंदर में ही प्रोसेसर है, अंदर में ही सब है, और अंदर में ही डिस्प्ले है। डिस्प्ले सामने दिख रहा है आपको, हाँ ठीक है। तो यही तो मैं बताना चाह रहा हूँ, इसी को तो डाटा लॉगर से हम लोग नाम दे रहे हैं यहाँ पर, डेटा लॉगर्स। अब डेटा लॉगर्स को लाइन बाय लाइन पढ़ते हैं। डेटा लॉगर्स कोई बहुत बड़ा टॉपिक है नहीं कि मैं आपको बोलूँ कि हाँ एकदम बहुत टफ टॉपिक है, बहुत बड़ा टॉपिक है, ठीक है। लॉगर से ही पता चल गया, लॉग करने वाला मतलब जमा करने वाला, डेटा को जमा करने वाला, तो डेटा लॉगर्स कहलाता है। चलिए, तो डेटा लॉगर्स आप देख रहे होंगे अच्छे से। देखिए इसमें फिर से मैं आगे अब पढ़ पढ़ के समझाता हूँ क्या है।
पहला क्या है, data logging is a process where the collected data is recorded. जितना डेटा है कलेक्टेड रिकॉर्ड कर लिया जाता है। दूसरा क्या है, this data is collected over a definite defined amount of time, fix time के लिए भी रिकॉर्ड होता है, ठीक है, फिक्स डेटा भी रिकॉर्ड होता है और फिक्स्ड अमाउंट टाइम के लिए भी रिकॉर्ड होता है। Data loggers tends to be small and they are mostly used for the measurement of small signal, ठीक है, ये स्मॉल सिग्नल छोटे-छोटे कामों के लिए डेटा लॉगर्स का प्रयोग हम लोग ज़्यादातर करते हैं। बहुत बड़े-बड़े कामों के लिए हम लोग वो, अ, डेटा एक्विजिशन सिस्टम का बिग सिस्टम को हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। छोटा-छोटा काम, जैसे अभी मैंने क्या बताया, ब्लड प्रेशर मेजर करना है, आपका ऑक्सीजन लेवल मेजर करना है, आपका हार्ट बीट मेजर करना है, इस तरह के छोटे-छोटे काम। ये तो मेडिकल में मैंने बताया, और भी काम होते हैं, वोल्टेज मेजर करना है, करंट मेजर करना है, सभी डेटा लॉगर्स कहलाते हैं। Data loggers are the self contained data acquisition system. Self contained, अकेले ही सारा काम करने वाला, ठीक है, with build in the processor and pre defined software embedded in the unit. मतलब सुनो, बढ़िया लाइन है, यही मेन है, अ, डेटा लॉगर्स का सबसे मेन डेफिनेशन। कहता है, ठीक है, अपने प्रोसेसर्स इसके पास होंगे, अपना सॉफ्टवेयर होगा, ठीक है, और सब एक साथ जुड़े होंगे, एम्बेडेड होंगे, जुड़े हुए होंगे, ठीक है, तो इसको कहते हैं data loggers. A data loggers is a capable of running a stand alone device, अकेले ही सारा काम करने के लिए तैयार है। वन मैन आर्मी मैंने बोला, stand alone device. Data loggers are popular due to their popularity as well as, ठीक है, easy, uh, ease of use of specific task. कहता है पॉपुलैरिटी के कारण बहुत ही फेमस हो गया, ठीक है, ड्यू टू their popularity, अति पोर्टेबिलिटी, सॉरी मैंने बोलना गलती कर दिया, पोर्टेबिलिटी क्या है, पोर्टेबिलिटी वर्ड्स को पकड़िए, पोर्टेबिलिटी का मतलब क्या होता है, आ-, आसानी से एक जगह से दूसरी जगह ले जाना। अब मम्मी को मैं ले जा रहा था दूसरी जगह, तो वहाँ भी, अम, वहाँ पर हमको मशीन नहीं खरीदना पड़ेगा क्योंकि इतना बड़ा तो मशीन होता है। मैं उसको डब्बा में डाला और उसको, अ, एक बैग में पैक किया, then okay, then इसको कहते हैं पोर्टेबल। पोर्टेबल का मतलब होता है एक जगह से दूसरी जगह आसानी से ले जाना, उसको पोर्टेबल कहते हैं। As well as is, ease of you, easy of use of specific task, किसी खास काम को आसानी से कर सकता है ये, ठीक है। तो ये डेटा लॉगर्स के बारे में मैंने छोटी-छोटी जानकारी दी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Every data loggers consist of local storage capacity for saving data. इसके अंदर अपना एक स्टोरेज कैपेसिटी होता है जिसमें डेटा को स्टोर करता है, correct. Some data loggers include S D slots. अभी बताया था एसडी का फुल फॉर्म आपको बताना है, अब बोले हाँ सर बताएँगे एसडी का फुल फॉर्म, ठीक। Include SD slots means for providing additional memory through the utilization of memory cards, ठीक है। अ, कि अगर आपको एक्स्ट्रा डेटा स्टोर करना है तब क्या होगा, उसमें तो मेमोरी है ठीक है, लेकिन उतना से काम नहीं चल रहा है तो एसडी कार्ड डालेंगे, एसडी कार्ड भी आएगा। These data are permanent और टेम्पोररी, हाँ, full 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 stop. Some web enabled data loggers can even configure directly share their data over a network. अरे बाबू यहाँ से यहाँ तक अच्छा से पढ़ोगे, दो बार तीन बार पढ़ो, समझ में आ जाएगा। कहता है some web enabled data loggers can even be configured directly share their data over a network.
फिर से एक बार पढ़े, some web enabled data loggers, कुछ ऐसे डेटा लॉगर्स होते हैं जो वेब इनेबल्ड होते हैं। अब चलिए मैं डेटा लॉगर्स एक बढ़िया एग्जांपल दे रहा हूँ, मेरे पास तो अभी नहीं है, नीचे रखा होगा, ठीक है। यहाँ पर कलाई में कुछ पहनते हैं आप लोग आजकल, तो बोले हाँ हाँ हाँ, अरे सर, अरे डिजिटल वॉच की बात कर रहा हूँ। हाँ, डिजिटल वॉच आपका एक प्रकार का डेटा लॉगर है, डाटा एक्विजिशन सिस्टम पे काम करता है। तो आपका वो क्या करता है, पल्स रेट मेजर कर लेता है, कितना स्टेप चले वो मेजर कर लेता है, सब कुछ मेजर कर लेता है। यानी ये बेस्ट एग्जांपल है अभी आपको समझने के लिए, डेटा हमको याद ही नहीं आ रहा था कि ये बोले, ठीक है। तो ये आपका स्मार्ट वॉच, ठीक, कैसे सर? तो स्मार्ट वॉच आपका आप नहीं कंट्रोल करते हैं भाई, आपका नहीं है, वो वेब से कनेक्टेड है, सैटेलाइट से कनेक्टेड है, सीधा वहां से कुछ भी होता है, समय ग्रीनविच मीन टाइम से, जीएसएम से तुरंत आपको क्लिक, कनेक्ट कर देता है और आपका टाइम सेट कर देता है, ठीक। और आपका डेटा भी वहीं स्टोर होता है, कुछ भी, कुछ भी होगा वेब में स्टोर हो गया। यानी इसको कहते हैं गूगल ड्राइव, ड्राइव नहीं बोलते तो लोग ड्राइव में स्टोर कर दो। ड्राइव क्या है? एक वर्चुअल मेमोरी है जो कि कभी तुमने देखा नहीं है, तुम्हारे पास रहता है क्या? मेल में जाके ड्राइव में स्टोर कर दो, ऐसा बोलते हो? यस, आप ऐसे ही बोलते हैं। तो आप कभी सोचे ड्राइव कहाँ मिलेगा? दुकान में जाके बोला हमको ड्राइव दो, गूगल ड्राइव दो, तो खरीदो, मेरे देखे हो क्या कहीं? एक वर्चुअल मेमोरी है, ठीक है, जिसमें तुम जा करके स्टोर कर देते हो ईमेल आईडी के थ्रू, वहां से फिर, अ, डेटा को मंगा सकते हो। तो ये कह रहा है देखो, some web enabled data loggers, मैंने मेरा ये जो घड़ी था वेब इनेबल्ड है, can even be configured directly share their data, अपने डेटा को शेयर कर देता है, over, their data over a network, network में शेयर कर देता है। लो भाई तुम ले जाओ और रखो, ठीक है, हमको जब जरूरत होगा तो हम मांगेंगे तो दे देना, दे देता है। यानी कि मेमोरी कार्ड जहां नहीं हो वहां पर हम वेब इनेबल्ड शेयर कर देंगे और डेटा मांग सकते हैं, ठीक है। आप अपना मोबाइल फ़ोन जिसमें, अ, स्टोर करते थे मोबाइल में, तो वो अब, अ, स्टोर हो जाता है ईमेल आईडी में। कहीं भी अगर नया फ़ोन लेते हैं तो सब नंबर सेव नहीं करना पड़ता है, खाली मेल आईडी डाले सब नंबर आ गया, आ गया ना, यस। चलिए तो कहते हैं क्या, चलिए their data over a data logger can monitor the input from the large number of inputs. देखिए ध्यान से, यहाँ से शुरू हो जाता है उसका काम, यहाँ से काम मैंने बता दिया। A data logger can monitor the input from a large number of inputs, ठीक है, ओके। डेटा लॉगर जो है ढेर सारे इनपुट को एक साथ मेजर कर सकता है। आपका घड़ी को देख लो, घड़ी कितने इनपुट्स लेता है जानते हैं, पता है आपको? आपका हार्ट बीट कितना चल रहा है वो भी मॉनिटर कर रहा है, आप कैसे स्टेप चल रहे हैं वो भी मॉनिटर कर रहा है, आपका घड़ी के बारे में, टाइमिंग के बारे में बता रहा है, ठीक है, आपका बाहर का टेम्परेचर के बारे में बता रहा है, है ना। तो सोचिए एक वॉच, एक स्मार्ट वॉच सारा काम कर रहा है, है ना, यानी कि ढेर सारे इनपुट आ रहे होंगे। अरे इसमें टेम्परेचर सेंसर भी लगा होगा, आपका मोशन सेंसर भी लगा होगा है, और आपका हार्ट बीट के लिए जो उसको बोलते हैं प्रेशर सेंसर भी लगा होगा। तो बहुत सारे सेंसर्स उसमें लगे होंगे, तब जाके सभी सिग्नल एक साथ जा रहे होंगे। यस, और उसके बाद यहाँ क्या करता है, उसमें मल्टीप्लेक्स्ड करता है। मल्टीप्लेक्स का मतलब सभी सिग्नलों को मिला देता है। अब सुनिए, मिला दिया तो कैसे होगा सर? अरे नहीं, उसके बाद हमको उसमें जो सिग्नल चाहिए हम वो देखना चाहते हैं वो देख सकते हैं। उसमें एक ठो को सेलेक्ट करेगा, हम जिसको चाहेंगे उसको सेलेक्ट करके हम देख सकते हैं। हम चाहेंगे बोले मेरा हार्ट बीट कितना है, हम देख सकते हैं। हम आ, कितना टेम्परेचर हम देख सकते हैं। यस, ठीक, okay. The multiplexer are use to select one signal and fed into a analogue to digital converter. उसको एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर में भेज देता है। अब देखो डिजिटल कन्वर्टर में क्या है, ठीक है, उसके बाद प्रोसेसर, माइक्रो प्रोसेसर होता है, पता ही होगा एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर के बाद माइक्रो प्रोसेसर, माइक्रो प्रोसेसर उसको प्रोसेस करेगा, प्रोसेस करने के बाद आउटपुट देगा। Okay, after processing the output devices give output there, देखिए micro processor, the digital signal is processed by micro processor, ठीक है, माइक्रो प्रोसेसर, ठीक है, माइक्रो प्रोसेसर यहाँ पर लगा दो एंड, अच्छा रहेगा, and give output after processing in output devices, ठीक, सही हो गया। तो ये एक छोटा सा मैंने आपको बताया, पता नहीं डेटा लॉगर्स कितना समझ में आया हमको नहीं पता, लेकिन मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि आपको डेटा लॉगर्स में कहीं, डेटा लॉगर्स या किसी भी टॉपिक में परेशानी नहीं हो। मैं पूरी कोशिश सोच समझ के समझाते हुए आपको ले जा रहा हूँ। यदि समझ में आता है तो प्लीज़ हमसे एक बार बात कर ले बाबू लोग, आप लोग समझें, आ, हमको फ़ोन करके बताएं कि हाँ हमारे लेक्चर्स अच्छे लगते हैं, नहीं अच्छे लगते हैं। फ़ोन कीजिएगा तो हमको अच्छा लगता है कि आप मेरी लेक्चर्स को समझ रहे हैं। नहीं अच्छा लग रहा है, आपको समझ में नहीं आ रहा तो भी बताएं आप कहाँ परेशानी में हैं। अगर आप फ़ोन करेंगे तो हमको और अच्छा लगेगा। प्लीज़ अगर लेक्चर देखे होंगे तो ज़रूर आप हमको कॉल करेंगे एक एक करके, ठीक है। जो भी लेक्चर देखेगा एक बार कॉल घुमा लेना, ठीक है, कि हाँ सर आ, हमें लेक्चर अच्छा लगा, हमें समझ में आ रहा है, ठीक है, क्या सुधार की ज़रूरत है, क्या आपको और चाहिए, तो पर भी हमें बताना, ठीक है। मेरा नंबर आप सभी को पता है, इसलिए मैं बताऊंगा भी नहीं। अब नहीं है तो फिर आप ढूंढिए, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट को अगर मेरा नंबर नहीं पता तो ढूंढना है, काम आपका है, गूगल में नहीं मिलेगा, ठीक। चलिए ठीक है, तो यहाँ आज इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं। अगला वाला में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है, कंप्यूटर विथ, ठीक है, plug in device, computer with plug in device, वो भी ऑटोमेटेड डाटा एक्विजिशन सिस्टम का एक पार्ट है, उसको भी देखते हैं। चलिए इस लेक्चर में इतना ही, थैंक यू.